नमस्कार प्रियमित्रों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटुब चैनल एन्वीरा एजूकेशन पर मैं महिंद्र बन जा रहा आज फिर से आप लोगों के बीच आपके जो 500 प्लस क्यूशनों का टारगेट रर्रब अंटी पीसी और डी ग्रूप के उपर हम जो ले गनीत का तीसरा वीडियो है रिजनिंग के दो वीडियो और गनीत के दो वीडियो अल्रडी अप्लोड कर दिये गए हैं तो आप उन्हें अच्छे से देखिए सातियों और सात में बने रहिएगा पूरा वीडियो देखिएगा 100% वादा करता हूँ आपका ये 500 प्लस अगर और पहला प्रस्न देखिएगा सातियों आपके सामने आपकी स्क्रीन पर आने वाला है प्रस्न संख्या एक और ये रहा यदी यदी एक यदी एक संबव यदी एक संबव त्रिबुज का चैत्रफल यदी एक संबव त्रिबुज का चैत्रफल चोबीस रूड तीन हैं यान इसका परिमाप ग्यात करो साथियों तो इसका परिमाप ग्यात करो बहतरीन प्रशन है और आपको इस प्रशन का एंस्वर देना है option A 16 root 6 सही है option B 96 96 सही है option C 4 root 6 सही है या option C 12 root 6 सही है अच्छे से देखिए इस प्रकार के प्रकार के प्रकार को हल करने के लिए आपको जो formula हैं वो सारे याद होने चाहिए आपको मैं बता दूँ संबव तिर्बुज का जो सुत्र होता है संबू तिर्बुज का छेतरफल की अगर मैं बात करूँ तो बड़ा होती सिंपल सा फॉर्मूला है और वो फॉर्मूला है आपका रूट तीन बटा चार रूट तीन बटा चार भुजा स्क्वेर इसके लिए आपको फॉर्मूले याद करने ही पड़ेंगे और ये सारी चीजें आपके शेलेबस में एड ऐसाती हो अगर ये आप अच्छे से क्लियर कर लेते हैं तो रेलवे का एक्जाम भी आपके अच्छे से क्लियर हो जाएगा आपको यहाँ पर क्या बोला है संबू तिर्बुज का छेतरफल और इस पष्ट देखो संबू तिर्बुज का छेतरफल आपको प्रश्ण में दियावा हैं कितना है 24 रूट 3 ये जो मैंने यहाँ पर ये जो चीज लिखी है इसके बराबर में ये चीज हो गई और बराबर में ओल्रडी क्या है रूट 3 बटा 4 और बुजा स्क्वेर अब देखो यहाँ पर मैंने ये चीज बराबर कर दी लेकिन आप कोगे ये क्यों कर रहे हो क्यों कि मेरे को इसका परिमाप चाहिए परिमाप क्या होता है मैं आपको समझा देता हूँ परिमाप परिमाप होता है इसका 3 इंटू बुजा किसका परिमाप सातियों किसका परिमाप संबो उत्रिबुज का परिमाप होता है 3 into भुजा कितना होता है 3 into भुजा तो यहाँ पर पहले भुजा लानी पड़ेगी और भुजा इस according आ जाएगी और वो value open वहाँ पर रख देंगे तो देखे रूट 3 से रूट 3 कैंसिल हो गया यह 4 यह 4 अगर वजर गुणा करूँ तो 4 इदर 24 के गुणे में आ जाएगा और बराबर में भुजा square ही बचेगा square जब हटता है तो क्या लगता है root तो यहाँ से हटा देते है square और इसके उपर लगा देते है root तो अगर मैं इसकी बात करूँ तो यह क्या है इसको मैं 6 into 4 into 4 लिख सकता हूँ बराबर में है भुजा अब देखेगा सातियों क्या कर रहा हूँ उसके बारे में धियान दीजिएगा 6 का कोई solution नहीं 6 का root ऐसे कैसे 4 किसका 4 into 4 जब 2 बार आ जाता है तो आपको पता है root हर जाता है तो 4 बार आ गया यह किसका मान आ गया आपके पास भुजा का भुजा आपके पास आ गई अच्छे से समझ में आ गया यहाँ पर यह 4 इसके गुणे में आ गया वो square हटा तो इदर root हो गया 24 का तात्परिये 6 into 4 दो बार जब एक जैसी चीज root में आती है तो वो root को हटा देती है वो चीज बाहर आ गई और 6 दो बार नहीं आया एक बार ही है तो 6 का 6 ही रहेगा अब अगर मैं कहूं कि यह भुजा है तो आपको भी स्फष्ट हो गया कि बिल्कुल भुजा यही है तो अपन को चाहिए परिमाप और परिमाप का सुत्र क्या है 3 into भुजा और भुजा कितनी आई अभी 4 root 6 कितनी आई 4 root 6 तो 3 into 4 12 root 6 यह है आपका right answer option number D अच्छे से screenshot ले लिजिए screenshot लेकर यह आप solution जरूर लिखेगा आगे बढ़ते हैं और चलते हैं दूसरे प्रश्ण की और दूसरे प्रश्ण में क्या है साथियों वो चीज देखेगा दूसरा प्रश्ण भी बहुत सांदार प्रश्ण है continue जुडे रहे दूसरा प्रश्ण की दो अनुक्रमिक छूट देता है साथियों अनुक्रमिक क्या देता है छूट देता है आगे बोला है और और अपने उतपाद और अपने उतपाद और अपने उतपाद के लिए और अपने उतपाद के लिए 108 रुपे पाता है 108 रुपे पाता है उतपाद यानि जो वो बना रहा है इसका वास्त्विक मुल्य इसका आपको क्या वास्त्विक मुल्य ग्यात करना है इसका वास्त्विक मुल्य ग्यात करो और ये Mix Series चल रही है Mix Series वो भी 500 प्लस क्यूशनों की अगर इस Mix Series की बात करो तो ये और भी important क्यों साबित हो जाती है क्योंकि इस Series के अंदर आपको total जितने भी topic है उससे related सारे प्रशन आपके सामने आ रहे है यहाँ पर ये प्रशन है इसके option भी देख लीजिए option A है आपका 142 रुपे option B है मित्रों 147 रुपे option C है 150 रुपे सातियों and option D है 153 रुपे अब आपको यहाँ पर क्या चीज बोली जा रही है उसके बारे में समझिएगा एक दुकानदार 20% और 10% की दो अनुक्रमिक छूट अनुक्रमिक यानि लगातार छूट देता है और अपने उत्पाद और अपने उत्पाद के लिए 108 रुपे पाता है यानि छूट देने के बाद में उसकी जो income हुई है वो कितनी हुई है 108 रुपे ज़र थोड़ा सा सोचना है कि अगर दो चूट एक साथ दी जा रही है उन दो चूट को अगर एक छूट में convert करना है कितनी चूट में एक छूट में तो सुतर क्या है वो देखेगा a plus b minus a b बट्टा 100 अब यहाँ पर पहली छूट कितनी है 20 यह तो है आपका a दूसरी छूट कितनी है 10 यह है आपका b तो a का मान है 20 b का मान है 10 minus 20 20 into 10 बट्टे में आ जाएगा 100 इन 2 0 से यह 2 0 कैंसील हो गए 20 और 10 कितना होता है 30 minus 2 यानि 28% चूट दी जा रही है कहने का मतलब यह दोनों चूट को एक चूट में कनवर्ड कर दिया टोटल 100 परतिसत थी 100 में 28% की क्या दे दो सातियों चूट तो 100 minus 28% करोगे तो कितना बचेगा 72% 72% सेस बची वस्तु का मुल्य और उसके लिए अपने उत्पाद का मुल्य कितना 108 रुपे है तो यह 72% किसके बराबर हुआ 108 के तो एक परसेंट बराबर कितना 108 बचा 72 और इसका वास्तुविक मुल्य वास्तुविक मुल्य आपको पता है हमेशा कितना होता है 100% तो इसको यह आपे भी 100% लिख देता हूँ और 108 बचा 72 को गुणा कर लिया किस से 100 से किस के पहाड़ से कट रहे अठार पाड़ नबबे अठार चंग एक सो आठ और अठार अठारा के पहाड़ से बहतर अठार एकम अठार अठार दुना चतिस अठार तरी चौपन अठार चौक बहतर किलियर हो गई बात चार के पाड़ से 100 कितनी बार करता है 25 बार 25 छक्के कितना होता है 500 रुपे कितने रुपे हो जाएगा वास चिग मुल लिए 500 रुपे अच्छे से किलियर हो गया सातियों अच्छे से अगर ये टौपिक किलियर हो रहा है तो जरूर इस वीडियो को सैर करें अपने मित्रों तक और अपना जो रैस्पॉंस है वो भी जरूर देजिए और जितना हो सके इस वीडियो को सैर करें जितना हो सके क्योंकि सैर करोगे तो आपके लिए भी फाइदा और आपके मित्रों के लिए भी अन्य जो भी आपका साती है उसके भी फाइदा छूट में कनवर्ड कर दिया सौ में से 28 गटाया 72% अपने एकोडिंग बसता है और प्रशन के एकोडिंग 108 रुपे उसके इंकम बराबर किया तो 1% बराबर 108 बटा 72 हो गया तो टोटल वास्त्विक मुल्य तो 100% और 100% बराबर 108 बटा 72 इंटू 100 हो जाएगा सात्यों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपके तीसरे प्रशन की और ये प्रशन रेलवी के एक्जाम में बार बार आये हैं और आते भी रहेंगे इसलिए आप तयारी कर लो और अच्छे से कर लो जम कर तयारी कर लो जब प्रशन में हल करवा देता हूं तो स्क्रिन सोट ले लीजिएगा और उससे आपका फाइदा जरूर होगा क्योंकि वो प्रशन आपके पास सेव रहेंगे कभी भी आप उन्हें देख पाओगे प्रशन संख्या 3 प्रशन संख्या 3 है हल करो हल करना है और एक सिंपल सा प्रशन है तीन रूट 121 माइनस रूट 361 बटा रूट 539 प्लस 2 रूट 36 का रिजल्ट क्या होगा ओप्शन ए है 3 बटा 5 ओप्शन बी है 4 बटा 7 ओप्शन C है सातियों 1 बटा 4 औप अप्शन D है 2 बटा 5 आपको यहां पर बताना है इसको सरल करके सरल यानि इसका नॉर्मल सा हल आपको देना है लेकिन इस प्रकार के प्रशनों का हल करने के लिए आपको अनिवारी रूप से वर्ग आने चाहिए अब देखो 3 121 किसका है 11 का ये दोनों आपस में गुना ही तो है माइनस 361 किसका है 19 का किसका है 19 का आपको मालूम होना चाहिए एक से तीस तक कम से कम वर्ग आने ही चाहिए एक से दस तक घन आने ही चाहिए जैसे 18 है 19,19 का 361 हो गया 18 का 324 है सातियों 539 किसका है 23 का 539 23 का प्लस 2 36 किसका 6 का 11 इंटू 3 किता होता है 33 माइनस 19 बटा 23 26 12 तो यहाँ पे देखो 33 में से 19 जाते हैं कितना बसता है 14 और यहाँ पर कितना 20 30 35 7 के पाड़े से 2 बार 7 के पाड़े से 5 बार 2 बटा 5 यानि आपका राइट एंसर कौन सा होगा आपसा नमबर डी बिलकुल नॉर्मल सा कॉंसेप्ट है लेकिन उसके लिए अनिवारी सर्थ जो है वो दिमाग में फिक्स कर लेना ये चीज़ें अगर आती है तो ऐसे प्रशन अराम से हल हो जाएंगे आगे बढ़ता है और चौते प्रशन की बात करते हैं चौता प्रशन भी देखिए किस प्रकार का है और एक्जाम में अगर ऐसे प्रशन आए तो किस प्रकार हल करना है चौता प्रशन और आपके सामने इस प्रकार है कि एक रेल गाड़ी से रिलेटेट प्रश्ण है एक 90 मीटर एक 90 मीटर लंबी एक लंबी ट्रेन 15 मीटर 15 मीटर परतिस सेकेंड 15 मीटर परतिस सेकेंड की चाल से 15 से सेकेंड 15 में एक पुल को पार करती है तो पुल की आपको लंबाई बतानी है बहुत ही सिंपल सा प्रश्ण पूछा है लेकिन जिसको इसका कॉंसेप्ट मालूम है वो बड़ी ही आसानी से इस प्रश्ण को हल कर लेगा तो A अप्शन है 225 मीटर अप्शन नंबर A 225 मीटर अप्शन नंबर B 135 मीटर सातियों अप्शन नंबर C है 315 मीटर अप्शन नंबर D है 160 मीटर अब इस प्रश्ण का एंस्वर निकालने का तरीका देखेगा आपको क्या बोला है एक 90 मीटर लंबी ट्रेन 15 मीटर पर 30 सेकेंड की चाल से 15 सेकेंड में एक पुल को पार कर जाती है ये वाला पुल है ये पुल है और इस पुल को यहाँ पर एक ट्रेन चल रही है इस ट्रेन की लंबा ही कितनी है 90 मीटर है 90 मीटर है कितनी मीटर है 90 मीटर है अब आप देखिएगा यह 90 मीटर लंबी ट्रैन यहां से चलना प्रारंब करेगी इस पुल को पार कर रही है किसको पार कर रही है इस पुल को तो यहां से यह ट्रैन है इसने चलना प्रारंब किया और यहां से पुल के अंदर प्रवेश किया यहां से होते हुए होते हुए ए समझना है पूरे लंबाई समझनी है तो यहां पर यह और यह पूरी मिला के क्योंकि ट्रेन यह वाली पूरी जो ट्रेन है इसको भी तो पार करना है यहां से सुरू हुई तो यहां पूरी ट्रेन आगे बढ़ेगी तो यह वाला पार करने यह ट्रेन की लंबाई है किस की लंबई का सामना करना पड़ा ये पूरी लंबई है तो अब देखेगा आपको क्या समझना है 90 मीटर लंबी ट्रेन ये 90 मीटर लंबी ट्रेन माना पुल की लंबई X, ये हो गई, कुल दूरी, क्या हो गई, दूरी, दूरी बटा, समय बराबर क्या होता है, आप लोगों को पता है, समय बराबर होता है, दूरी बटा, चाल, यही होता है, दूरी बटा, चाल, आपके पास क्या है, 90 मीटर लंबी ट्रैन, 15 मीटर पर सेकंड की चाल से, 12 सेकंड में एक pull को क्या कर जाती है पार तो चाल आपके पास ये रही समय आपके पास ये रहा ये चाल है ये है समय ये चाल है ये है समय और ये तो लंबाई केवल train की है X मेंने जो जोड़ा है वो किसकी लंबाई pull की total लंबाई पूरी count होगी न तो यहां पर ये total दूरी दूरी बटा चाल बराबर में क्या आना चाहिए समय आना चाहिए या नहीं आना चाहिए अब देखिएगा दूरी कितनी हो गई दूरी हो गई 90 प्लस X चाल कितनी हो गई 15 समय कितना हो गया 15 समय कितना हो गया 15 ही तो हुआ क्योंकि 15 सेकंड में पार करती है बटा एक वजर गुणा करते हैं 15 इंटू 15 कितना होता है 225 तो एक्स बराबर 225 माइनस 90 कितना होगा सातियों यह हो जाएगा आपके 135 मीटर और यह 135 मीटर कौन है पुल उसकी लंबई आपके सामने है तो यह तरीका अपना लीजी 100% कभी गलती नहीं होगी यहां पे पुल हो सकता है यहां पे प्लेटफर्म हो सकता है अच्छे से धियान रखना पुल है प्लेटफर्म है इन चीजों की इस्तती में दोनों का योग होगा क्योंकि एक दूसरे को पार इस कौनर को यहां से रवाना होकी यहां तक ट्रेन स्वेम भी पार होगी ट्रेन और पुल दोनों की लंबई एड होगी क्योंकि यह दोनों यह इस्तती इस प्रकार की बनेगी तो यह मैंने जोड लिया अत्कुल दूरी 90 प्लस एक्स बटे में चाल समय आपके पास है और इस प्रकार के प्रश्णों में आपको ध्यान देना है आपको किलोमीटर परती घंटे को अगर मीटर पर सेकेंड में कनवर्ड करना है तो किस से गुणा करोगे आप 5 बटा 18 से और ऐसे कैसे मीटर पर सेकेंड को अगर आपको कनवर्ड करना है किलोमीटर परती घंटे में तो 18 बटा 5 बड़ी इकई से छोटी इकई तो छोटा अंक ऊपर रहना चाहिए और छोटी इकई से बड़ी इकई तो बड़ी वाली चीज उपर बड़ी इकाई चाहिए तो बड़ा उपर छोटा चाहिए तो छोटा उपर और तरीका कैसे यहाँ पर आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि यह कैसे ग्याद करते हैं जैसे किलो मीटर हजार है और गंटे में 60 मिनट 60 से किन्ड दो जीरो से दो जीरो तीन और यह पांच उप अच्छे से समझिए और नौट्स बनाईएगा मैं कह रहा हूँ 500 प्रश्णों को एक जगा संग्रित करके नौट्स बनाया रहा है वो वाके में फाइदेमंद उसके फाइदा होगा एक आदमी चार किलोमीटर परती गंटा एक आदमी चार किलोमीटर परती गंटे की गती से तीन गंटे चलता है किते गंटे चलता है तीन गंटे चलता है और समान दूरी समान दूरी पर वापस समान दूरी पर वापस सोला किलोमीटर परती गंटे की गती से दोड कर आता है सातियों तो दोडने में उसके दोरा लिया गया समय ग्यात करो ओपसन नंबर ए है आपका अच्छे से देखेगा आप चार ओपसन आपके शामने आने वाले हैं option number A है 45 minute लेता है option number B है आपका 72 minute लेता है option number C है आपका 30 minute लेता है या option number D है आपका 42, 42 minute लेता है अच्छे से ये प्रश्न हल करना है और आपको यहां पे क्या पूछा गया है उस चीज का विशेश द्यान देना है वस ये formula तो द्यान जहन में रखना ही है चाल बरबर दुरी बटा समे होता है आपको यहां पर क्या पूछा है आपको पूछा है कि एक आदमी 4 km परती गंटे की गती से 3 गंटे चलता है तो आप लोगों को अगर मैं दुरी का formula पूछे हूँ तो दुरी होती है चाल इंटू समे यहां से यहां तक जब line पढ़ता हूँ ना तो मैं दूरी गयात कर सकता हूँ 4 km परती गंटा, समय कितना? 3 गंटे यहां से कितना? 3 into 4, 12 km टोटल दूरी कितनी हुई? 12 km और समान दूरी पर वापस 16 km परती गंटे की गती से दोड़ कर आता है समान दूरी के लिए दोड़ कर आता है तो उस समय उसकी स्पीड 16 km परती गंटे हो जाती है तो दोड़ने में उसके द्वारा लिया गया समय ग्याद करो जैसे ये वाला एक ट्रेक है इस track पे वो चल कर अगर जाता है तो उस condition में तो उसकी speed रहती है 4 km परती गंटा और अगर दोड कर वापस आता है तो उस समय उसकी speed हो जाती है 16 km परती गंटा तो चल के जाओ चाहे दोड के आओ दूरी तो ये fix हो गई ना 12 km इस track की total दूरी है तो आपको दोडने के लिए जो समय लगा है वो बताना है तो समय का formula क्या है दूरी बटा चाल दूरी कितनी है 12 चाल कितनी है वापस दोडने के लिए चाल 16 लेकिन ये भी किलो मीटर में और ये किलो मीटर परती गंटे में ये horse जो गंटा है वो उपर चला जाएगा तो यहाँ पर क्या होगा चार के पाड़े से 3 बार चार के पाड़े से 4 बार एक गंटे में 60 मिनट होते हैं सातियों चार के पाड़े से 60 15 बार करता है 15 into 3 45 मिनट आपका क्या होगा राइट एंस्वर होगा option number E right है यह चीज़ समझ में आ गई एक गंटे में 60 मिनट होते हैं तो 60 से गुणा कर लिया क्योंकि एंस्वर में मिनट में पूछा गया है आगे बढ़ रहा हूँ चटे प्रश्न की और चलते हैं और प्रश्न बहुती सांदार easy है आराम से हल करवा रहा हूँ तो आप लोग भी आराम से वीडियो को पूरा देखते जाएं और अच्छे से शेयर भी करते रहें अपने मित्रों तक जितना हो सके क्योंकि शेयर करने से फाइदा सबका ही है और नए हैं तो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे सातियों ताकि आप लोगों के आगामी आने वाली हर सिरीज के अपडेट आप तक पहुंचती रहे यदी एक संख्या प्रश्न नंबर 6 है यदी एक संख्या के दो बटा तीन का एक बटा चार सो है तो वह संख्या क्या है तो हो वह संख्या क्या है मित्रों आप्सन भी सुन लिजिए आप्सन ए है 400 आप्सन भी है 600 आप्सन सी है 300 आप्सन सी है 300 आप्सन आपका डी है 500 एक सात ही एक और प्रश्न ले रहा हूं प्रेशन नमबर साथ भी है यही पहले लिख रहा हूँ अच्छे से वो भी देख लीजिए यदि साइन थीटा बराबर रूट तीन बटा दो तो टैन थीटा ग्यात करो मित्रों तो 10 थीटा ग्यात करो सातियों option A है 3 बटा दो option B है 1 बटा दो option C है 3 option D है root 3 अब अच्छे से दोनों प्रशनों का हल करने वाले हैं बहुत सांदार और सरल तरीके से आपको बस continue फूरा वीडियो देखते जाना है यहाँ पर यदि एक संख्या के 2 बटा 3 का 1 बटा 4 2 बटा 3 का यह माना एक संख्या है X इस संख्या का 2 बटा 3 देखो संख्या के 2 बटा 3 तो 2 बटा 3 का 1 बटा 4 का 1 बटा 4 क्या है 100 है बात केलियर हो गई 2 के पहाड़े से यह कितनी बार करता है दो X इंटू 1 उपर तो X 3 इंटू 2 बट्टे में 6 बरबर में है 100 बट्टा 1 वजर गुणा करता हूँ तो X इंटू 1 X का गुणा 1 से 100 का गुणा 6 से कितना होगा 600 X का मान कितना आ गया 600 वो संक्या कौन सी है 600 किलियर हो गई बात ऐसे कैसे सात्वा प्रश्ण सात्वा प्रश्ण बेहत सांदार साइन थीटा बरबर रूट 3 बट्टा दो साइन थीटा बरबर कितना है रूट 3 बट्टा दो अब आप लोगों को अगर लाल बट्टा कका वाला कॉंसेप्ट याद है लाल बट्टा कक्का वाला कॉंसेप्ट क्या होता है देखिएगा ये तो है साइन ये है कोस थीटा है ये है टैन थीटा ये है कोट थीटा ये है सैक थीटा ये है कोसेक थीटा आप लोगों को फर्मुला याद है न, sin theta का लंब बटा कर्ण, क्या होता है, लंब बटा कर्ण, यानि ये लंब का मान कितना है, लंब का मान कितना है, रूट 3, कर्ण का मान कितना है, 2, कितना है, 2, आप लोगों को मालूम है, कि कर्ण square बराबर आधार square प्लस लंब square होता है, कर्ण का मान 2, 2 का sqaier आधार गयाथ करना है लंब कितना है? रूट 3 रूट 3 का sqaier तीन ही होता है रूट 3 का sqaier कर देता हूँ एक बार यहाँ पर फोर्मॉले की एक कोर्डिंग अब देखियेगा 2 का sqaier कितना? 4 आधार sqaier का? आधार sqaier एक, यानि एक का रूट एक ही होता है, एक का रूट एक ही होता है, अब सीधा सा दिमाग में फिक्स कर ले ना, कर्ण, कर्ण में से ये माइनस कर दो और उसका रूट निकाल दिया, चार में से तीन गटा दिये, चार, और आप कोगे तीन का नो होता है, लेकिन यहां पे है आपका एक आधार वह कितना है एक आपको क्या चाहिए टैन थीटा किस एक याद करना है काम बड़ा संधार हो जाएगा अगर यहां से प्रस्षन बना तो गलती मत करना आपको formula के according value रखनी है दो मान आपके पास मुझूद होंगे तीसरा मान ग्याद करने का ये सुत्र आपके पास होना चाहिए पाइथोग और इस पर में केलियर है यहाँ पर मैंने मान रखा और आधार ग्याद करके फिर 10 theta में लंब और आधार value रखके answer निकाल लिया आगे बढ़ रहा हूँ आठवे प्रशन की और चलते हैं आठवा प्रशन देखिएगा बेहत सांदार प्रशन आज आप लोगों के बीच आने वाले हैं और हर वीडियो में आपको नए प्रशन मिल रहे हैं इस बात को आप 100% आप लोगों को भी मालूम है हर वीडियो में नए तरीके से आपको समझाया जा रहा है तो आप जरूर इस वीडियो को share करिएगा जितना हो सके उतना share करिएगा प्रशन नमबर है आठ आठ आपका प्रशन नमबर आठ क्या है देखिएगा सातियों यदी एक वस्तू को 3,735 रुपे में बेचने पर यदी एक वस्तू को 3,735 रुपे में बेचने पर एक दुकानदार एक दुकानदार को 10% की क्या होती है हानी होती है हानी माइनस लाब होता तो प्लस 10% की हानी प्लस माइनस भी किस में करना है 100 में हानी होती है तो वह इसे कितने रुपे में बेचें कि उसे 10% का लाब हो बहुत ही सिंपल सा प्रशन पूछ लिया आपको और ये प्रशन में करवा चुका हूँ 3735 रुपे बेचने पर यानि कोई वस्तू को इस मुल्य में बेचने पर दुकानदार को 10% की हानी यानि 90 रुपे 90% ही कमाए ऐसे कैसी वो इतने कितने रुपे में बेचे कि उसे 10% का लाब हो यह लो 10% यहाँ पर 10% की हानी यहाँ पर 10% का लाब केलियर है तो ये 90 और वो 110 मध्य पदों का गुणन फल बहीं ये पदों का गुणन फल 90 इंटू X कर लिया बराबर में 3735 इंटू 110 कर लिया X बराबर 3735 इंटू 110 इधर 90 गुणे में वो उदर भाग में चला गया 0 से 0 कैंसिल हो गया 9 के पहाड़ से 9 4 36 होता है पीछे कितना बसता है सातियों 1 बसता है 9 एकम 9 फिर 9 4 36 बीछे 1 9 एकम 9 13 में से 9 4 बसते है 9 5 45 यहाँ पर 415 का गुणा 11 से होगा और अपना एंसर आ जाएगा 55 हसल के 5 11 और 5 16 होता है हसल का 1 45 और 45 4565 आपका राइट एंसर 100 परसेंट क्या हो जाएगा बहुत ही सिंपल सा प्रशन है करना कुछ नहीं है इस रुपे में दुकानदार को हानी हुई तो यह लो 90 अनूपाद समानूपाद के रिलेशन के एकोर्डिंग कितने रुपे X में बेचे तो 10% का लाब 110 कर दिया 22 यह पदों का गुणनपल मद्य पदों का गुणनपल होता क्या है बराबर होता है तो अच्छे से क्लियर हो गया ऐसे प्रशनों और ऐसे तरीकों का स्क्रीन सोट लेते चलिएगा और आपको अपने नौट्स भी अच्छे से तयार करने प्रशन नंबर 9 की और बढ़ रहे है प्रशन नंबर 9 में देखिएगा क्या है औसत के उपर आधारित है या माध्य के उपर आधारित है अभी देखते हैं प्रशन है प्रशन नंबर 9 20 निरिक्षणों 20 निरिक्षणों का अंक गणित्य माध्य 20 निरक्षणों का अंक गणित्य माध्य 25.5 है बाद में ये पाया गया अब देखो माध्य में भी एसा प्रशन आ जाता है बाद में ये पाया गया की एक निरिक्षन गलती से बाद में ये पाया गया कि एक निरिक्षन गलती से 24 की बजाए 42 पड़ लिया गया था तो सही माध्य का पता लगाएं तो सही माध्य का क्या लगाएं पता लगाएं ऑप्सन A है आपका 14 ऑप्सन B है 14.4 ऑप्सन C है 14.6 ऑप्सन D है 15 अब देखो माध्य के उपर आधारित जब प्रशन आता है तो आपको मैंने बाहर बार यही समझाया है कि यहां पर 20 निरिक्षन तो आपको 20 निरक्षणों का अंग खनीते मादिय यह है यानि परतियक के हिस्थे में वो चीज बराबर बराबर बढ़ जाती है तो आपको 20 निरक्षणों का अंग घनीते मादिय आपके सामने 15.5 दिया वा है यानि कुल की बात करूँ कुल veins 15.50 इंटू 20 करूँगा क्यों करूँगा क्योंकि परतिय के हिस्से में इतना है और टोटल है 20 गुणा करते हैं तो देखो कितना आता है जीरो तो पीछे रहेगा पंदर पांस दूनी 10 और 10 और 11 फिर भी एक बचेगा और 2 और 310 एक से पहले पॉइंट लग जाएगा तो यहां पर सीधी सी बात हो गई कि टोटल 20 निर्ख्षणों का अगर मैं अमाद्य को टोटल में कनवर्ड करूं तो 15.5 इंटू किसे कर लिया 20 से तो 310 हो गया बाद में यह पाया गया कि एक निर्ख्षण गलती से 24 की बजाए 42 पढ लिया गया तो कितना जादा पढ़ा गया 42 में से 24 गटाता हूं अब मैं जादा कितना पढ़ा गया यानि 310 में कितनी एक्स्ट्रा पढ़ ली गई है वो चीज़ देखो 12 में से 4 8 और 3 में से 2 18 यानि अधिक बता दिया तो 310 में से 18 माइनस कर दो कितना बचेगा 292 यानि 20 क 20 ही है लेकिन उसमें गलती ये हो गई कि 24 की बजाए 42 यानि 310 में ज़्यादा अठारा एड हो गया तो वास्ट्विक्ता में अगर 24 पढ़ा जाता तो 20 का होता तो आपको सही माध्य पता लगाना है दो के पाड़े से ये दस बार करता है दो के पाड़े से दो एकम दो दो चोके आठ दो चंग बारा दस का भाग इसमें दूँगा तो 14 पॉइंट क्या आ जाएगा 6 और एक्जेक्ट माध्य कितना था 14.6 पहले टोटल निकाला इ तो 14.6 अपना राइट एंसर आ गया आगे बढ़ता है दस्वे प्रश्न की और आप लोग अपना उत्तर भी कमेंट बॉक्स में बेशते रहिएगा सातियों सात में क्योंकि कमेंट बॉक्स में लाइफ चैट आपके लिए हैं और जितना सेयर कर सको उतना करिएगा वीडिय वीडियो को सात में लाइव देखें उसमें आपका ज्यादा फाइदा है उस मूल्धन का पता लगाएं आपके लिए प्रश्न है उस मूल्धन का पता लगाएं जो साधारन ब्याज जो साधारन ब्याज की आट परसेंट वार्शिक दर जो साधारन ब्याज की आट परसेंट वार्शिक दर से 9 महीने में 9 महीने में 1000 रुपे हो जाता है 1000 रुपे हो जाता है यानि आपने कोई रासी निवेज की Option A देखे पहले Option देख लेते हैं 900 यह option B है 981.40 Option C है सातियो 943.40 Option D है 843.40 रुपीज में हैं सारे तो यहां पर देखो आप पहले तो तोड़ा सा दिमाग लगई है आपने कुछ रासी इन्वेस्ट की उस रासी से आपको ये फाइदा हुआ और फाइदा जब आपने एड़ किया तो आपको एक नया एमाउंट मिला तो देखिएगा एक चीज लिख रहा हूँ मूल दन यानि मूल रूप से आपने कोई धन निवेस किया उसका आपको ब्याज मिला तो टोटल देखा तो नई जो चीज आई वो है मिसर दन यानि दोनों का मिसरन आपनको वापस मिला तो यहाँ पर ये हजार रुपे हजार रुपे हैं 1000 रुपे हो जाता है 9 महीने बाद तो मैं जो समझाना चाहरा हूँ उसे समझेगा ब्याज का सुत्र क्या होता है ब्याज बराबर होता है मूल्दन into sum into the बटा 100 ये होता है मूल्दन का फॉर्मुला और अगर मिस्रधन की बात करूँ तो मिस्रधन का फॉर्मुला अगर यहाँ पर मिस्रधन आजावे और मिस्रधन बराबर आपके सामने दियावा है मिस्रधन ये रहा मिस्रधन को क्या कहते हैं मूल्दन प्लस ब्याज यह कहते हो आप मिस्रधन को क्या कहते हो मिस्रधन को कहते हो आप मूल्धन प्लस ब्याज तो मूल्धन मिसर धन आपके पास कितना दिया वाए हजार रुपे क्योंकि हजार रुपे आपको मिला मूल्धन कितना है मूल्धन का पता लगाना है ये लो मूल्धन एक्स ब्याज का फर्मूला ये रासातियों आपके सामने ब्याज मूलधन इंटू समय, समय कितना नो महीने नो महीने, महीने को वर्स में बदलने के लिए नो बटा बारा कर लिया क्योंकि एक वर्स में बारा माह होते हैं और दर कितनी रहेगी साथियों, आठ परसेंट आठ इंटू में क्या है, बटे में सो ये तो फॉर्मूला रहने ही वाला है, किलियर है ना तो नो के अब काटना है, नो तीन के पाड़े से तीन बार बारा तीन के पाड़े से चार बार करता है, चार ये दो बार कैंसिल हो जाएगा दो को अगर दो के पाड़ से 50 काटो तो कितनी बार सौरी 150 बार यह यहां तक की कैलकुलेशन समझ में आ गई आपको अब देखेगा आगे 1000 बराबर X प्लस X बड़ा है 5 3 इंटू X कितना होगा 3X बटे में क्या आएगा 50 क्या आएगा 50 वज्र गुणा करने से पहले यदर LCM लेना पड़ेगा 50 लसपा आया एक के भाग से 50 पचास पचास बार 50 इंटू X पचास X हो जाएगा यह हो गया 3X बड़ाबर में हैं 1000 बटे में हैं एक वज्र गुणा करते हैं तो वज्र गुणा करेंगे यह तो हो जाएगा 50 और 3, 53 क्योंकि समान जाती के हैं तो जुड़ जाएगे और यह हो जाएगा 1050 तो सीध इसी बात है X बड़ाबर 1050 बटा 50, कितनी बार भाग जाएगा देखिएगा 50 का भाग 1050 में देना है और आपका right answer आपके सामने होगा अच्छे से समझ में आ रहा है न सौरी यहाँ पर 1050 इंटू करना था सातियों गलती यह नहीं करनी है जोड़ना थोड़ी था 50 इंटू 1000 कितना होगा तो यह हो जाएगा 50,000 50,000 में 53,000 का क्या देना था भाग देना था कितना 53 का भाग जब 50,000 में दूँगा तो कितना आएगा 943.40 और right answer कौन सा हो गया option number C अच्छे से वापस समझेगा इस concept को मैंने आपको एक चीज लिखी है मोल्दन प्लस ब्याज क्या होता है मिस्रदन आपने कोई धन निवेश किया उसमें ब्याज मिला आपको तो नया धन आपको मिस्रदन के रूप में प्राप्थ हुआ ब्याज का सुत्र मोल्दन इंटू समय इंटू दर बट्टा स्वाप पढ़ते ही हो अब मैं जो समझा रहा हूँ मिस्रदन बराबर मूल्दन इंटू ब्याज स्वरी मूल्दन प्लस ब्याज उपर लिखा है मिस्रदन कितना है हजार है मूल्दन एक्स माना ब्याज मूल्दन इंटू समय समय नो महीने है मैंने इस समय को वर्ष में कनवर्ड कर दिया सादरन भी आज की 8% वार्सिकदर और मैंने इसको वर्स में कनवर्ड किया 9 बटा 12 हो गया 12 का भाग लगया रिजन समझ गये क्योंकि एक वर्स में 12 महा होते हैं 8 परतिसदर बटे में 100 3 के पाड़े से 9 तीन बार करता है 12 चार बार करता है और 4 के पाड़े से 8 दू बार गया तो क्या आया 943 पॉइंट चार जीरो तो अब 11 प्रश्न की और चलते हैं अच्छे से इस प्रश्न का स्क्रीन सोट ले लिजिएगा और अपनी नौट बुक में लिखते चाहिएगा लिखते चलिएगा सातियों आगे प्रश्न नंबर 11 और 11 प्रश्न का हल देखिए किस प्रकार में कर रहा हूं उसको नौट करिएगा अच्छे से समझ लीजिएगा प्रश्न नंबर 11 और आपके सामने यह रहा कि कि 5 लीटर 5 लीटर चीनी 5 लीटर चीनी के मिसरण 5 लीटर चीनी के मिसरण में 6 परसेंट चीनी है 6 परसेंट क्या है सातियों 6 परसेंट चीनी है उसमें से एक लीटर पानी भाप बन जाता है उसमें से एक लीटर पानी क्या बन जाता है मित्रों पानी भाप बन जाता है भाप बन जाता है तो सेस मिसरन सेस जो भी मिसरन आपके पास है जो भी मिसरन मौजूद है सेस मिसरन में चीनी का प्रतिशत चीनी का प्रतीशत ग्यात करो चीनी का प्रतीशत ग्यात करो सेस जो भी है option A है आपका 5% option B है आपका 7.5% option C है 6% and option D है साथियों 4 प्रतीशत अब देखेगा इस concept के according इसको कर रहे हैं 5 लिटर चीनी के मिसरण में 6% चीनी है मिसरण पानी और चीनी का है ये चीनी और ये पानी इन दोनों का मिसरण है 6% क्या है चीनी और तो पीछे 94% क्या है पानी बात किलियर हो गई 6% चीनी 94% पानी तो अनुपात में convert करूँ इन दोनों को तो देखो 2 के पाड़े से 3 बार दो के पहाड़े से कितनी बार 4 दूनी 8 7 दूनी 14 तीन अनुपात 47 टोटल 5 लिटर चीनी का मिसरण मिसरण टोटल कितना टोटल मिसरण कितना 5 लिटर उसमें से 1 लिटर पानी क्या हो जाता है भाप बनकर क्या हो गया उड़ गया कितने लिटर पानी एक लिटर पानी अब पहले तो यहां पे उसको बाद में पढ़ेंगे पांच लिटर चीनी के मिसरण में 6% चीनी और 94% पानी हो गया अनुपात यह हो गया अगर मैं देखू पचास इकई पचास इकई बरबर कितनी है सातियों पांच लिटर क्या यह चीज आपको समझ में आई तीन और 47 पचास इकई पचास इकई क्यों लिका क्यों कि अनुपात के गुणे में कुछ ना कुछ तो होगा वो किसके बरबर हुई इस पांच लिटर टोटल मिसरन पांच लिटर तो एक इकई बरबर बताईए सातियों एक इकई बरबर पांच बटा पचास लिटर और सीधी सी बात है एक बटा दस हो जाएगा एक बटा दस लिटर हो जाएगा कितना हो जाएगा एक बटा दस लिट पॉइंट तीन लीटर यानि इसकी मात्रा चीनी के जो द्रव के रूप में है उसकी हो गई ऐसे कैसे 47 को जब 10 एक बटा दस से गुणा करवाता हूं तो क्या रिजल्ट आता है 4.7 लीटर जल हो गया अब बताईए कि आपको आगे क्या बोला है ये तो थी अभी तक इस लाइ 7 लीटर बचा या नहीं बचा बात वापस इसको क्यलिर करते हैं या तक तो 50 एक बचाई बरबर एक इकाई कामाने एक बटा दस जब इसको इसको इस से गुणा किया तो 4.7 लीटर क्या है पानी की मात्रा है अब देखो 4.7 लीटर में से 1 लीटर ऊड़ा दिए तो 3.7 प्रतिशत ग्यात करो से समिस्रण में चीनी का प्रतिशत ग्यात करो से समिस्रण कितना कितना आ हैं अब बताईए यानि पहले जल था 4. Talent उर चीनी 31 से लेकिन अब जल कितना बचा तीन 2019 साथ और चीनी तो उस उतनी माजूद है जितनी पहले थी तो टोटल मिस्रन अब कितना बचा पांच की जगा चार का हो गया चीनी कितनी है तीन पॉइंट तीन ही है ध्यान दिजिएगा यहां से यह पॉइंट हटाऊंगा बटे में जीरो परतिसत में बदलने के लिए सो से गुणा जीरो से जीरो कैंसिल दस इंटू तीन कि इसमें कितनी बार जाता है साथ चोक अठाइस पीछे बचा दो चारू पंजाबी साथ पॉइंट पांच परसेंट साथ पॉइंट पांच परसेंट अच्छे से किलियर होना बहुत जरूरी है टॉपिक को रटना नहीं है समझना है बेसिक से आगे बढ़ रहा हूं और बार लाइव चैट के अंदर आपको जो कमेंट कर रहे हो बिलकुल आपके हर समस्या का समधान होगा जो भी आपको समस्या है बताते रहे प्रस्ण नमबर 12 ए और बी A और B के वेतन का योग 25,000 ऐसातियों कितना है 25,000 रुपे हैं वे अपने वेतन का 75% खर्च करते हैं 25% किया करते हैं खर्च करते हैं तो उनकी जो बच्चत हैं उनकी जो बच्चत हैं सातियों उनकी बच्चत का अनुपात आपके सामने हैं 14 अनुपात 11 हैं कितना है 14 अनुपात 11 रुपे में उनकी बच्चत का पता लगाएं रुपे में उनकी बच्चत का क्या लगाएं आप पता लगाएं बच्चत का पता लगाएं कि बच्चत क्या है उनकी आराम से करेंगे आप्शन A है आपके पास 15,000 वद 10,000 क्या दोनों की बच्चत इस परकार है आप्शन B है 14,000 वद 11,000 आपको यहाँ पर बताना है दोनों की करमिक बच्चत कितनी है दोनों के वेतन का योग कितना है 25,000 वेतन का 75% क्या कर देते हैं खर्चा देखो टोटल वेतन कितना है वेतन तो है 25,000 रुपे कितना है 25,000 वेतन का किता 75% खर्चा कर देते हैं अब देखो खर्च उन्होंने कितना किया 75% तो बच्चत कितनी की बताईए बच्चत की 25% कितनी की 25% और वास्ट्विक्ता में उनकी बच्चत कितनी है ये रही देख लो आपके सामने बच्चत का अनुपाद दिया, पहले अपन उनका खर्च निकालते हैं, खर्च कैसे आएगा, 25,000 का 75% कितना होता है, कितना होता है, 2,0 से 2,0 और 75 का 25 से गुणा कितना होगा, 25,000, 25,000, 25,000, 25,000 कितना हो जाएगा, 18,750 कितना होगा, अराम से गुणा करके देख लीजै, 0 का 0, 25,0 125, कितना होता है, साथ चोके सौ एक सो पिचतर होगा सातियों एक सो पिचतर और बारा कितना होगा एक सो सितियां सी ये आपके सामने है अब जो चीज समझा रहा हूँ गोना तो कर लिया ये खर्चा है तो आप बच्चत बता सकते हैं मुझे बच्चत होगी इनकी 6605 कितनी होगी 6250 कैसे देख लिजिए 25 में से 18 750 माइनस करोगे बच्चत इतनी आएगी अब देखो बच्चत का अनुपात 14 अनुपात 11 बच्चत का अनुपात कितना है बच्चत का अनुपात है 14 अनुपात 11 अलग-अलग बचते हैं इनकी तो यहां पर सीद इसी बात है कि यह 14 और ग्यारा पचीस इकाई कितनी इकाई पचीस इकाई किसके बराबर हुई 6250 एक इकाई का मतलब क्या 25 का भाग 6250 में 25 का भाग 25 25 25 25 25 को क्या 625 250 एक यूनिट का तात्प्रिय 250 अपन को चाहिए इनकी बच चौदा से जब 250 को गुणा करता हूँ 14 इनकी जीरो का जीरो चौद पांट सितर हसल के सें हसल के साथ चौद उना 28 28 और 7 कितना होता है कितना होता है सातियों 35 35 तीन हजार पांच सो तो बच्चत हो गई किसकी पहले वाले की एक ही ऐसे कैसे इसकी बच्चत चेक करते हैं 11 से जीरो का जीरो 11 पांट 55 हसल के पांच 22 और पांच कितना होता है 27 तो आप्सन नंबर कौन सा सही हुआ आपके डी अच्छे से समझ में आ रहा है ना समझ में आ रहा है तो पूरा देखिएगा वीडियो और पूरा अपने मित्रों तक शेयर करिएगा और जितना हो सके नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि आप लोगों के लिए और पहले के जो वीडियो अपलोड किये गए हैं उन्हें देखिए वाके में वो भी आपके लिए आपको लगेंगे कि बेहत सांदार उनके अंदर कौनसेप्ट आपको बताया गया है आगे बात करते हैं यह है माद्ये प्रश्ण 13 यदी यदी नंबर 3, 6, 7, X, 11, 15, 19, 20, 25, 28 आरोई करम में कौनसे करम में आरोई यानि छोटे से बड़े की और आरोई करम में हैं सातियों यह आरोई करम में हैं और और इनका माद्ये अगर इनके माद्ये की बात की जाए तो इनका माद्य है 15 इनका माद्ये 15 है तो X ग्याद करो X क्या करो ग्याद करें X का मान ग्याद करें X एक संक्या है 11 होगा 12 होगा 13 होगा 16 होगा simple सी बात है रासियों का योग बटा रासियों की संख्या यह रही रासिया आरोई अउरोई से अपन को कोई यहां पे confuse करने के लिए डाला कि यह आरोई कर्म में है ठीक है ना आपको पता है रासियों का योग यह यह बटा रासियों की संख्या बराबर क्या है औसत क्या है औसत या माध्य तो रासियां देखते हैं तीन प्लस छें प्लस साथ प्लस एक्स प्लस ग्यारा पंदरा उननीस बीस पचीस और अठाइस बट्टे में क्या है मित्रों रासियों का रासियों की संक्या एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस बराबर में औसद कितना है, पंद्रा बात किलिए होगी, सिंपल सी बात हैं, जोड लेते हैं बिश, चालीस, सांट, सितर, असी, एक मैंने इधर बेज दिया, ठीक है ना, 80,200 हो गया, सांथ पिर भी यहाँ पै बचेगा, सांथ ये 18 हो गया, 18, 38 और 13, 31, 31, 34, यानि 134 तो यहो गया, पलस X है, बटे में दस है, बराबर में है 15, वज्र गुना कर लेते हैं, 134 पलस X इड़ सो माइनस 134 कितना आएगा प्यारे बच्चों प्यारे शातियों 16 होगा ठीक है ना अच्छे से समझ में आ गया 16 आपका राइट एंसर होगा आगे बढ़ते हैं चौदवे प्रश्न की और चौदवा प्रश्न अच्छे से देखिएगा चौदवा प्रश्न अब अच्छे से देखिएगा किस प्रकार इसका अपन हल कर रहे हैं और continue साथ में बने रहेगा तो प्रश्न नमबर 14 आपके सामने हैं प्रश्न नमबर 14 दो अंकों की दो अंकों की दो संख्याओं का गुणन फल दो अंकों की दो संख्याओं का गुणन फल 2160 है कितना है 2160 उनका लसप उनका LCM 180 है तो संख्याओं ग्याद करो क्या ग्याद करो संख्याओं ग्याद करो आपसन देखिएगा आपसन A है 72 और 30 दोनों ही दो दो अंकों की है और चारों ही आपसन में दो दो अंकों की ही संख्याओं मिलने वाली है option c 45 और 48 option number d 54 और 40 बहुत सांधार प्रशन जो ट्रिक आज देने वाला हूँ वो अच्छे से समझिएगा अच्छे से दो अंकों की दो संख्याओं का गुणन पल पहले ते एक formula लिक रहा हूँ पहली संख्या बार बार मैं कहता भी हूँ ये formula काम आएगा पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या LCM इंटू HCF पहले ये निकालते हैं दोनों संख्याओं का गुणन पल कितना है 260 बराबर LCM 180 इंटू HCF ग्याद कर लेते हैं तो देखो 180 इदर आजाएगा क्या आएगा बटे में जीरो से जीरो अठार इकम अठारा 19 बीस इकिस अठार दूना 36 यानि HCF कितना आया 12 HCF कितना आया सातियों HCF आया है वो है 12 कितना आया है 12 अब बात ये आती है कि वो दो अंकों की दो संख्या है कौन सी होगी जिनका लसपत है 180 और मसप है 12 कुछ नहीं करना है 12 का भाग इस चारों आप्सनों में जिस जिस संख्या में जा रहा है दोनों में जाना अनिवारी है 12 का भाग 18 में 72 में जाता है 12 का भाग 72 में जाता है ना 12 सक 72 30 में नहीं जाता ये गलत हो गया 12 दूना 36 30 30 में नहीं जाता उपर वाला जैसे वे नीचे वाला भी गलत हो गया ऐसे कैसे ऑप्षन एक बार वापस सौरी यहां पर 60 है सातिएं कितने हैं 60 है तो यह यह ऑप्षन गलत नहीं होगा क्योंकि 12 का भाग 36 में 12 दूना 36 बार पांचे 6 यानि यह राइट है इसमें देखो भाग 45-48 में नहीं इसमें 54-45 भाग नहीं चाता ना सीधी शी बात है अच्छे से किलियर हो गया आगे बढ़े पंदरवा प्रशन और मैं हजार बार आपको बोल चुका हूँ कि इस प्रकार के प्रशन एक्जाम में 100% आते हैं और आएंगे भी इसलिए तयार कर लो मित्रों 79 का HCF क्या सातियों HCF ग्याद करो HCF बोले तो मसपग ग्याद करना है option A 8, option B 9, option C 6, option D 7 और HCF तो बड़ा ही सिंपल होता है सिंपल कैसे अब देखो 108 और 78 के अबाजी टुकडे करते हैं 108 के टुकडे करता हूँ 78 के टुकडे करता हूँ देखेगा दो के पाड़े से 8 दुनी 9 दू 18 और 9 दू 18 तीन का भाग 33 तीन का भाग 11 बार 11 का भाग 1 बार यहाँ दोक अलग अलग टुक्रे करने दोका भाग 3 रव नों बार दोक सॉरी। प्रणों चांजाने सब्सक्राइब आपलोगों को बता इए इन दोनों में क्यूं ऐप आप अपलों और यह सब्सक्राइब हो और जो चीज कोमन है और दो Sis करूंगा तो अपना एंसर आ जाएगा ये तो है क्या मसप क्या है मसप एच सी एप और ऐसे कैसे लसप क्या होता है दोनों में हो या नहीं हो अधिक्तम घात लेनी होती है तो वो भी प्रशन आएगा तो आप लोगों को अच्छे से समझाए जाएगा आगे बढ़ रहे हैं औ य ग्यात करो क्या ग्यात करना है य ग्यात करो यदि य प्लस एक बटा मेFunर भेस दो बटा पांच बराबर में हैं तीन option A 2.5 सही है option B 4.25 सही है option C 3.75 सही है या option D 3.25 सही है अच्छे से देखिएगा सातियों अच्छे से इस प्रश्न का हल देखिएगा Y प्लस 1 बटा 3 Y प्लस 2 बटा 5 बराबर में कितना है 3 दोनों का LCM कितना आएगा 15 कितना आ जाएगा 15 3 के पाड़े से 15 5 बार करता है 5 का गुणा जब उपर वाली संख्या से करूँगा तो 5 Y और प्लस 5 5 से 15 बार 3 इंटू Y 3 Y 3 इंटू 2 6 बराबर 3 बटा 1 वजर गुणा 15 उदर चला जाएगा 5 और 3 8 Y हो जाएगे 5 और 6 इग्यारा 15 ती 45 11 को उदर भेजिए तो 45 माइनस 11 यानि 8 Y बराबर 45 में से 11 जाएगे तो कितने बचेंगे 34 तो Y बराबर 34 बटा 8 8 चौक 32 होता है 33, 34 दो बचता है 8 दूनी 16 पॉइंट लगा दिया 0 लग गया इसलिए और 8 तू पंजा 40 होता है ये होगा आपका option number B right किलियर है आगे सत्रवे प्रश्न की बात करते हैं सत्रवा प्रश्न देखिएगा क्या आप लोग उसे कर पाएंगे वो भी आप comment box में comment करते रहें क्योंकि जो प्रश्न आपके सामने आ रहा है आप भी साथ में इसे solve करने की कोशिस करते रहें सात्यों प्रश्न है सत्रा नंबर अंकिता 40 मीटर अंकिता 40 मीटर लंबाई और 30 मीटर और 30 मीटर चोड़ई वाले 30 मीटर चोड़ई वाले एक आईताकार एक आईताकार खेत के कोने एक आईताकार खेत के कोने पर खड़ी है एक आईताकार खेत के कोने पर खड़ी है यदि अंकिता यदि अंकिता केवल विकर्ण के साथ दोड़ती है विकर्ण के साथ दोड़ती है यानि विकर्ण पर ही वो चलती है आती जाती हो दोडती है और प्रारंबिक बिंदू पर वापस आ जाती है तो अंकिता द्वारा कुल तै की गई कुल तै दूरी ग्यात करो साथियों कुल तै दूरी ग्यात करो आपसन ए 100 मीटर आने जाने की दोनों डिस्टेंस बता नहीं है बी है 80 मीटर सी है साथियों 140 मीटर एंड डी है 120 मीटर सिंपल सा कॉंसेप्ट है आयत पहले तो आयत का छेतरफल लंबाई इंटू चोड़ाई अब देखो यह आयत है यह तो होती है आयत की लंबाई यह होती है चोड़ाई यह होता इसका विकर्ण अगर यह विकर्ण निकालना हो तो फॉर्मूला है लंबाई स्कूर प्लस चोड़ाई का स्कूर फॉर्मूला होता है ध्यान दीजिए का यहां पर लंबाई यह रही चोड़ाई यह रही वो तो विकर्ण पर ही तो चलती है तो विकर्ण पर चलती है तो यह आयता का चितर यहां से यहां पॉंची वापस यहां पॉंची तो पहले एक बार का विकंड निकाले तो विकंड निकालने का फॉर्मूला लंबई 40 का स्कॉयर 1600 होता है चोड़ाई 30 का स्कॉयर किता होता नो सो 14 16 सो और 900 कितना होता है पचीस सो और पचीस सो किसका है पचास का आने में पचास जाने में पचास टोटल कितना हुआ सो मीटर कितना हुआ सो मीटर राइट एंसर कौन सा है आपसन नमबर ए आगे बड़े अठारवे प्रशन की और चलते हैं अठारवा प्रशन देखिए और अंतिम तीन प्रशन आपके सामने आने वाले हैं तो कंटिन्यू साथ में जुड़े रहिएगा और पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा आपको वाकए में बड़ा ही सांदार लगेगा क्योंकि आज की क्लास आप लोगों के लिए मज़ेदार और बेहद सांदार आप लोगों के लिए साबित होगी प्रशन नमबर है आपका सत्रा तक हमने कर लिए हैं सत्रा के बाद से आगे बढ़ते हैं सत्रा तक हमने कंप्लीट कर लिए हैं अठारवा प्रशन देखिए प्रशन नमबर है अठारा 0.000 825 में भाग देना है 0.05 का मान क्या है का मान क्या है ऑप्शन ए है 0.0165 0.165 0.00165 या 0.015 एक उन्नीस्वा प्रशन भी साथ में लिखा हूँ अच्छे से देखिएगा कोसेक थीटा इंटू त्रिकॉन मीती का तो प्रशन श्योर है बनना ही है कोस थीटा इसका क्या ग्याद करना है मान सिंपल सा क्या ग्याद करना है मान ग्याद करें ऋप्शन ए हैं साइन थीटा ऑप्शन बी है कोस थीटा ओप्शन सी है एक बटा साइन स्कोर थीटा अच्छे से देखियेगा अपन अच्छे से सॉल कर रहे है आपको बोला है इसमें इसका भाग देना 0.00085 में भाग देना है 0.05, पॉइंट हटेगा, पॉइंट हटेगा, ये पॉइंट उपर 2,0 देखे जाएगा, ये वाला पॉइंट नीचे 3 और 3,6,0, 3 और 3,6, 1,2, 0 कैंसिल हो गए, 2 से 2, अब देखिए, 5 के पाड़े से इसे कारते हैं, 1,5, सिकम 5, पीछे बचा 3, 6, 35, 25, 165, भाग में, किते 0, चार, तो चार से पहले पॉइंट, ये आपका राइट एंस और आफसें नमबर ही, सिंपल सी बात हैं, ऐसे कैसी यहां पर, कोसे एक ठीटा का देखो, यहां पर फॉर्मूले याद होने चाहिए, कोसे एक ठीटा का फॉर्मूला होता है, एक बटा साइन, टैन का होता है, सा हद सांदार और बहुत काम आने वाले फॉर्मूले है, ये चीज, आप लोगों को, जब मैं त्रिकोन मीती हल करवाँगा, तो पूरा संपोन आपको अच्छे से समझाने वाला हूँ, और एक अंतिम प्रशन, अंतिम प्रशन लेते हैं सातियों, अंतिम प्रशन देखिएग और जादा से जादा मात्रा में वीडियो समाप्त हो जाए, तो भी शेयर करिएगा, क्योंकि ये चीज बहुत फाइदे मंद हैं, आप लोगों के लिए, आप लोगों के लिए इस 500 प्लस का जो टारगेट लिया है, उसमें आज 5 वी क्लास अपलोड की जा रही है, तो उसके रुपे हैं, यानि 5 किलो चीनी खरिदने के लिए 75 रुपे खर्च करने पड़ते हैं, तता 10 किलो एक अन्य किस्म की चीनी, यानि एक और प्रकार की चीनी खरिदी गई है, उसका क्रेम उल्य देखिए, उसका क्रेम उल्य है 180, सी, सिंपल ही प्रशन आते हैं, लेकिन अपन बहुत जल्द बाजी में गलत करके आ जाते हैं, उनको आपस में मिस्रित किया, उनको आपस में क्या क्या, मिस्रित किया सातियों मिला दिया mix किया मिस्रित किया जाता है उन्हें आपस में मिस्रित किया जाता है और 300 रुपे में 300 रुपे में बेच दिया 300 रुपे में बेच दिया जाता है 300 रुपे में क्या कर दिया जाता है बेच दिया जाता है तो लाब प्रतिशत ग्याद करो चाहे लाब की बात करूँ चाहे हानी की बात करूँ वो चीजे डिफेंड करती है अपने क्रेम मुल्य पर किसके उपर क्रेम मुल्य पर और option देखिए option A में हैं आपका 18% लाब option B में हैं 17.65% का लाब option C है 17.5% का लाब option D है 19% का लाब तो मित्रों अच्छे से रेखिएगा इसका solution मैं पहले क्रेम मुल्य पांच किलो का क्रेम मुल्य ये रहा ऐसे कैसे 10 किलो जिसका क्रेम मुल्य ये तो कुल क्रेम मुल्य कितना हुआ कुल क्रेम मुल्य हो गया आपके 75 प्लस 180 यानि 255 रुपे और दोनों को mix करके 300 रुपे में क्या कर दिया बेच दिया जाता है तो विक्रेम मुल्य कितना हुआ विक्रेम मुल्य हो गया आपका 300 रुपे अब देखो लाब कितना हुआ 255 की चीज 300 में बिग गई 45 का लाब किसके उपर हुआ 255 पे इंटू किस से करूँ 100 से कर लू इंटू किस से करूँ सातियों 100 से कर लू तो देखो याँ पर 5 के पाड़े से कितनी बार 59, 45 5 के पाड़े से कितनी बार 51 5 इंटू 25 और 1 याँ पर 100 इंटू 900 बटे में क्या है 51 तो 900 में जब 51 का भाग दूँगा, कितनी बार जाएगा, एक पीछे कितना बचा, 9 और 8 में से ये 3, 390 हो गया, फिर देखिए 7 बार भाग पूरा पूरा जा रहा है, 7 एक कम 7 और 7 उपंजा 35 पूरा नहीं जा रहा है, यानि 7 कम हो सकता है, पूरा बरबर नहीं हो तो, यहां प इसे 5 कितना बचेगा, 3 ही तो बचेगा, 0 लगेगा, पॉइंट आएगा, फिर कितनी बार जाएगा, 6 बार, क्योंकि 7 बार तो 377 होता है, तो 17.6 जादा नहीं जाना है, बाहरवा, इस प्रश्न का 17.65 एंसर हो जाएगा, किलिर है, तो इसे उम्मीद के साथ कि यह आपका 20 प्रश्न और 500 प्लस का टार्गेट जो मैंने लिया है, वो आप लोग जरूर आप भी देखोगे, और अपने मित्रों को भी शेयर करोगे, और अपनी कोपियों में यह प्रश्न लिख लीजिए, यह मित्रों बहुत फाइदा आपके लिए होगा, 500 प्लस का टार्गेट जैस आपके लिए मित्रों